हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने sachiharyanvifunnyvideo में। तो देखिए, जैसे कि आप सभी देख रहे हैं कि ये एशिया कप है और ये cricket से संबंधित है। तो देखिए, आज इंडिया और श्रीलंका का मैच हुआ और इसमें इंडिया जीत गया है। तो देखिए, एशिया कप का जो विजेता है 2023 का, ये इंडिया है। तो देखिए, इस कप की शुरुआत कब हुई, इसमें कितनी राशि मिलती है, तो इससे संबंधित जानकारी रहेगी। तो देखिए, इसकी शुरुआत देखा जाए कब हुई, तो ये उन्नीस सौ चौरासी में हुई है। और कहाँ पर हुई, तो ये यूएई में हुई है। और देखिए, इसमें जो पहला विजेता रहा था वह भी इंडिया रहा था। तो देखिए, अब तक इंडिया ने ना सात बार एशिया कप को जीता है, तो सबसे अधिक जीतने वाला इंडिया बना है। और देखिए, जो श्रीलंका है ये छः बार जीता है। तो देखिए, ये है रोहित शर्मा और इसकी मेज़बानी में इंडिया ने अब की बार 2023 का जो एशिया कप है ये भी जीत लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हम सबके लिए खुशी की बात है। और ये देखिए, वैसे तो ये गेम तुक्के का होता है, इसमें कभी तो ये लोग 400 से ऊपर भी रन बना देते हैं और कभी ये 50 पर ही सिमट जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ क्लिप। तो देखिए, श्रीलंका वालों के द्वारा ना 50 रन बनाने के बाद इंडिया वालों ने शुरुआत की और केवल दो ही प्लेयर ने 50 रन बना दिए और इस प्रकार एशिया कप पर अपना कब्जा कर लिया। तो देखिए, इंडिया के जीतने के बाद और श्रीलंका वालों के 50 रन बनने के बाद इनका चेहरा देखो कैसे हंस रहे हैं। क्या करें बेचारे, अब हारेंगे क्योंकि 50 रन ही बने हैं और इन्हें तो इंडिया वाले आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए, इन्होंने बना भी दिए हैं, केवल दो ही प्लेयर के द्वारा ना 50 रन बना दिए गए और इस एशिया कप पर अपना कब्जा कर लिया गया। तो देखिए फ्रेंड्स, ये गेम कैसा है, ये तुक्के का गेम है, इसमें कभी कुछ और कभी कुछ ऐसे ही चलता रहता है। तो देखिए, ये गेम मुझे तो खास अच्छा नहीं लगता, आप सभी को कैसा लगता है कमेंट करके बताना। तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी क्लिप हमने देखी और श्रीलंका 50 पर ही सिमट गया और हमारे दो ही प्लेयर ने 50 रन बनाकर इस कप पर अपना कब्जा कर लिया। तो देखिए, ये थी आज की हमारी वीडियो। तो ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होती इसे लाइक करना, शेयर करना। Thank you.